गौरव से गौरी, पार्ट एक। मेरा नाम गौरव सिंह है और मेरी उम्र 18 साल है। मैं अपनी मम्मी और पापा और बहन साक्षी के साथ रहता हूँ। मैं बचपन से ही बहुत शरारती था, लेकिन जैसे ही मैं बड़ा हुआ तो मेरी संगत की वजह से मैं बहुत गलत कामों में बिगड़ गया। मेरे मम्मी पापा बहुत दुखी रहते थे मुझसे और अक्सर बोलते थे कि काश मैं लड़की होता अपनी बहन साक्षी के जैसा, तो उन्हें शर्मिंदा नहीं होना पड़ता है जगह। लेकिन मुझे इन सबसे कुछ फर्क नहीं पड़ता था। रोज लड़ाई करना, शराब पीना, ये मेरे लिए रोज का काम हो गया था। लेकिन मुझे म्यूजिक का बहुत शौक था। मैं अपने स्कूल के म्यूजिक बैंड में भी था और मेरी आवाज़ भी बहुत पतली थी। मेरी बहन बिल्कुल मेरी जैसे ही दिखती थी क्योंकि हम दोनों जुड़वा थे। लेकिन वो एक परफेक्ट बहन और एक परफेक्ट बेटी थी, मुझसे बिल्कुल अलग। और उससे मम्मी पापा भी बहुत खुश रहते थे। हम दोनों स्कूल से एक ही क्लास में पढ़ते थे। बारहवीं के बाद हम दोनों कॉलेज के लिए एंट्रेंस एग्जाम दिया थे। उसमें मेरी बहन साक्षी का सिलेक्शन हो गया था, लेकिन मेरा नहीं हुआ था। इसलिए मैंने पढ़ाई ही छोड़ दी थी और दिन भर नशे में ही रहता था। रोज सुबह साक्षी को कॉलेज छोड़ने में कॉलेज जाता था। एक दिन कॉलेज से लौटते समय एक एक्सीडेंट हो गया क्योंकि मैं नशे में गाड़ी चला रहा था। बहुत कोशिश करने के बाद भी साक्षी को नहीं बचा सके और उसकी डेथ हो गई। इसका जिम्मेदार मैं अपने आप को मान रहा था। मम्मी पापा बिल्कुल टूट चुके थे, फिर भी मुझे समझाते रहते थे कि मेरी कोई गलती नहीं है और इसी वजह से मैं और ज्यादा नशा करने लगा। मम्मी पापा ने भी दुखी होकर मुझसे बोलना छोड़ दिया था। मुझे उनके लिए बहुत बुरा लगता था, लेकिन मुझे नशे की आदत पड़ चुकी थी।